ये तो आप देखी रहे हैं जब भी भारत ने आगे बढ़ने की सोची तब तब बड़े देशों न कहीं न कहीं अडंगा ज़रूर लगाया है और इस कड़ी में बिटेन, चीन, ईउ, अमेरिका सब कोई कहीं न कहीं अपना फायदा चमकाने की फिराक में रहा है उन्हें पता है अगर भारत उट खड़ा हुआ तो उनका पत्ता ही साफ हो जाएगा वहीं इसी कड़ी में भारत अपने कंटेनर और शिपिंग इंडस्ट्री के विकास में ध्यान देने में लगा है भारत ही अच्छे से जानता है कि ये ऐसी इंडस्ट्री है जो बड़े-बड़े देश ग्लोबल लॉजिस्टिक सॉलुशन प्रोवाइडर सैंस्किप ग्रूप की तरफ से मिला है जिसमें कोची शिप यार्ड दो ऐसे शिप का निर्माण करेगा जो जीरो इम्मेशन के साथ कंटेनर लोडिंग की शमता रखते होंगे वहीं ये प्रयोजना ग्रीन हाइडरोजन के साथ हाइडरोजन फ्यूल सैल द्वारा संचालित दुनिया के पहले जीरो इम्मेशन फिडर कंटेनर वेसल में से एक हैं वहीं इन शिप को ग्रीन हाइडरोजन के इस्तमाल से चलाया जाएगा वहीं CSL जिसने पहली बार सोदेशी विमान वाहक पोथ आयनस विकरांद का निर्मान किया उसने कहा है कि प्रस्तावित फिडर जहाज लगबग 365 क्यूब कंटेनर ले जा सकते हैं जो की 45 विट लंबे होंगे जो खास तोर पर यूरोपी बाजार की सेवा के लिए डिजाइन किये गए हैं आपकी जानकारी के लिए बता दे कि सैम स्किप ग्रूप रेल और वायू द्वारा परिवयन और संबंदित सेवाएं प्रदान करती है जो कि कॉश्ट एफिशेंट रिलाइबल और इन्वायरमेंटल फ्रेंड्ली सॉलूशन पर दिहान के इंदरत करती है इससे आप समझ गए होंगे यहां कंपनी का फोकस जीरो मेंशन है जिसके ल बाजार में अपनी उपस्तिती का विस्तार करने में लगी है जिसने डुनिया भर के काई देशों में जहां जो की डिलिवरी भी की है वहीं इन नए जहांजों की डिलिवरी की समय सीमा की तीसरी तीमायी में निरधारित की गई है वहीं Zero emissions mode में प्रतेग जहांज में से प्र भारत पहले हाइड्रोजन इंधन को लेकर काफी आगे निकल चुका है जो भारत के आने वाले प्रोजेक्ट में बड़ी भूमी का निभा कर दे सकता है